नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज हम आपको गुरुवार व्रत और इस दिन के महत्व के बारे में बताएँगे। गुरुवार का दिन ब्रह्मा, बृहस्पति और विष्णु पूजा का दिन है। आज के दिन पीले रंग का विशेष महत्व होता है। पीले वस्त्र पहनने से शुभता का आगमन होता है। सुबह उठकर नहा धोकर पूजा पाठ करने से व्यक्ति को बहुत ही लाभ होता है। परिवार से जुड़ी सभी समस्याओं का अंत होता है। साथ ही लक्ष्मी जी की विशेष कृपा प्राप्त होती है। इस दिन बहुत से लोग व्रत भी रखते हैं। बृहस्पतिवार अत्यंत शुभ दिन माना जाता है, इसलिए इस दिन बहुत सारे काम किए जा सकते हैं। धार्मिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो देवगुरु बृहस्पति का बहुत बड़ा स्थान माना गया है यह। और यदि हम ब्रह्मांड की बात करें तो नौ ग्रहों में बृहस्पति ग्रह को सबसे भारी माना गया है। यही कारण है कि जिन कार्यों को इस दिन करने से घर में हल्कापन आता है, उन्हें धार्मिक दृष्टि से वर्जित माना गया है, क्योंकि इन कार्यों को करने से गुरु कमजोर होता है। बृहस्पति को धर्म एवं शिक्षा का भी कारक माना गया है। ऐसा करने पर शिक्षा में असफलता मिलती है और धर्म के प्रति भी रुझान कम होता जाता है। तो चलिए दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कि आप गुरुवार को क्या-क्या खरीद सकते हैं। ये जानने से पहले सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। भगवान बृहस्पति का दिन है गुरुवार। ये दिन व्यक्ति के जीवन में शुभता लाता है। गुरुवार के दिन इलेक्ट्रॉनिक सामान खरीदा जा सकता है। प्रॉपर्टी से जुड़े कामों में भी बहुत फायदा होता है। इस दिन पूजा पाठ से जुड़ा सामान नहीं खरीदना चाहिए। आंखों से जुड़ी कोई भी वस्तु, कोई शार्प ऑब्जेक्ट जैसे चाकू, कैंची, बर्तन आदि नहीं खरीदना चाहिए। बृहस्पतिवार को लक्ष्मी नारायण जी का वार भी माना जाता है। इस दिन वर्जित काम करने से लक्ष्मी और नारायण दोनों ही रुष्ट हो सकते हैं, इसलिए बृहस्पतिवार को कुछ वर्जित कार्यों को करने से बचना चाहिए। तो दोस्तों, अब हम आपको उन वर्जित कार्यों के बारे में बताएंगे। गुरुवार को महिलाओं को बाल धोने से इसलिए मनाही की गई है क्योंकि महिलाओं की जन्म कुंडली में बृहस्पति पति का कारक होता है। साथ ही बृहस्पति ही संतान का कारक भी होता है। इस प्रकार अकेला बृहस्पति ग्रह संतान और पति दोनों के जीवन को प्रभावित करता है।
बृहस्पतिवार को सिर धोने से बृहस्पति कमज़ोर होता है, जिससे बृहस्पति के शुभ प्रभाव में कमी होती है। बाल ना धोने वाला तर्क ही यहाँ भी लागू होता है, मतलब कि बाल कटाने में। इस दिन बाल भी नहीं कटवाना चाहिए। बाल कटवाने का गलत असर संतान और पति के जीवन पर पड़ता है, उनकी उन्नति भी बाधित होती है। बृहस्पति का प्रभाव शरीर पर भी पड़ता रहता है। उसी प्रकार से घर पर भी बृहस्पति का प्रभाव उतना ही गहरा होता है। वास्तु अनुसार घर में ईशान कोण का स्वामी गुरु होता है। ईशान कोण का संबंध परिवार के नन्हे सदस्यों यानी कि बच्चों से होता है। साथ ही घर के पुत्र संतान का संबंध भी इसी कोण से होता है। ईशान कोण धर्म और शिक्षा की दिशा है। पोंछा लगाने से घर का ईशान कोण कमजोर होता है। घर के बच्चों, पुत्रों, घर के सदस्यों की शिक्षा, धर्म आदि पर भी शुभ प्रभाव में कमी आ जाती है। नाखून गुरुवार को काटना धन हानि का संकेत होता है। इससे घर के मुखिया की तरक्की कम होती है या फिर बाधित हो जाती है और घर में पीड़ा भी बहुत आती है। किसी भी जन्म कुंडली में दूसरा और ग्यारहवां भाग धन के स्थान होता है। गुरु ग्रह इन दोनों ही स्थानों का कारक ग्रह माना जाता है। गुरुवार को गुरु ग्रह को कमजोर किए जाने वाले काम करने से धन की वृद्धि रुक जाती है। धन लाभ की जो भी स्थितियां बन रही हों वो भी रुक जाती हैं और उनमें रुकावट आने लगती है। गुरुवार के दिन शेविंग करना भी इसलिए निषेध माना जाता है। शरीर के बालों को साफ करना गुरुवार के दिन उचित नहीं माना जाता है। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।